अब हम लोग पढ़ेंगे फिजियोलॉजी ऑफ न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। ठीक, इसमें क्या पढ़ना है हमें, जो हमारी स्केलेटल मसल्स होती हैं उनके अंदर कैसे एक्शन प्रोड्यूस होता है वो पढ़ना है। ठीक, उनके अंदर कॉन्ट्रैक्शन कैसे होता है वो हमें पढ़ना है। ठीक, स्केलेटल मसल के कॉन्ट्रैक्शन के लिए एक नर्व इम्पल्स की आवश्यकता होती है। ठीक, तो एक मोटर नर्व जो होती है वो कई सारे स्केलेटल मसल फाइबर को स्टिमुलेट करने के लिए काफ़ी होती है। ठीक, तो जो एक मोटर यूनिट होती है यानी एक इकाई जो होती है न्यूरॉन और स्केलेटल मसल की बनी हुई, ठीक, उसमें एक न्यूरॉन होता है और कई सारे स्केलेटल मसल सेल्स होते हैं जो उस न्यूरॉन की वजह से स्टिमुलेट होते हैं और हमारे स्केलेटल मसल में कॉन्ट्रैक्शन होता है। ठीक, तो क्या होता है, जो हमारी जो नर्व एंडिंग्स होती हैं, ठीक, जो मोटर न्यूरॉन होते हैं उनकी जो एंडिंग्स होती हैं जिन्हें हम एक्सॉन्स कहते हैं या नर्व फाइबर कहते हैं, वो एक्सॉन्स जो हैं, जो हमारी मसल की सार्कोलेमा होती है, ऊपर की जो लेयर होती है, वहाँ पर एक जंक्शन बनाते हैं जिसे हम न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहते हैं। ठीक, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन वो पॉइंट होता है जहाँ पर नर्व जो है स्केलेटल मसल से कम्युनिकेट करती है। ठीक, तो जो मोटर न्यूरॉन होते हैं वो मसल फाइबर, जो स्केलेटल मसल फाइबर होते हैं उनकी सार्कोलेमा को स्टिमुलेट करते हैं, जिसकी वजह से कॉन्ट्रैक्शन स्टिमुलेट होता है। अब इसमें होता क्या है, ठीक, तो जो हमारे एक्सॉन्स होते हैं यानी नर्व एंडिंग्स जो होती हैं, जो एक्सॉन्स होते हैं, वहाँ पर सबसे आखिर में एक साइनेप्टिक एंड बल्ब पाया जाता है। ठीक, जिसके अंदर बहुत सारे सैक्स एनक्लोज्ड होते हैं। सैक्स मतलब खाने, ठीक, मेम्ब्रेन के अंदर, जिन्हें साइनेप्टिक वेसिकल्स कहा जाता है। ठीक, इन वेसिकल्स में बहुत सारे न्यूरोट्रांसमीटर अवेलेबल होते हैं। ठीक, तो सार्कोलेमा यानी जो मसल की जो सार्कोलेमा है उसके और एक्सॉन के बीच में जो जगह होती है उसे कहा जाता है साइनेप्टिक क्लेफ्ट। क्या कहा जाता है? Synaptic cleft. इसी साइनेप्टिक क्लेफ्ट से न्यूरोट्रांसमीटर जो होते हैं वो निकलते हैं और जो हमारी मसल फाइबर होती हैं उनमें जो रिसेप्टार होते हैं वहाँ पर जा कर के बाइंड करते हैं और कॉन्ट्रैक्शन और एक्साइटेशन जो है कपलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। इसी के कारण जो है एक्साइटेशन और कॉन्ट्रैक्शन प्रोसेस होने लगता है, यानी हमारी मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी और रिलैक्स करेगी। ठीक, आप लोग समझ गए? यानी जो हमारा न्यूरॉन है उसके जो आखिरी पार्ट है एक्सॉन, ठीक, वो किससे जाके मिक्स मैच खाता है? जो हमारी स्केलेटल मसल है उसकी जो सार्कोलेमा है उसके उससे जा कर के मिल जाता है, ठीक। तो जो हमारे जो एक्सॉन होता है, एक्सॉन का जो सबसे आखिरी हिस्सा होता है उसे साइनेप्टिक एंड बल्ब कहते हैं। उसमें बहुत सारे सेक्स पाए जाते हैं, यानी खाने, जिन्हें साइनेप्टिक वेसिकल्स कहते हैं। इन्हीं साइनेप्टिक वेसिकल्स में न्यूरोट्रांसमीटर पाया जाता है। इन न्यूरोट्रांसमीटर्स में ये जो न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं साइनेप्टिक क्लेफ्ट से निकल करके जो हमारी स्केलेटल मसल की जो सार्कोलेमा होते हैं वहाँ पे जो रिसेप्टर पाए जाते हैं उनसे बाइंड करके एक्साइटेशन और कॉन्ट्रैक्शन कपलिंग प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं, ठीक। अब आगे क्या होता है, एक नर्व इम्पल्स जो होती है वो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर आती है, ठीक। जब वो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर आती है तो वहाँ पर कैल्शियम चैनल्स होते हैं, जहाँ पर कैल्शियम स्पेसिफिक चैनल्स होते हैं, जहाँ पर नर्व इम्पल्स आती है तो कैल्शियम जो है, कैल्शियम आयंस जो हैं साइनेप्टिक वेसिकल्स में पहुँचते हैं, ठीक। जब वो साइनेप्टिक वेसिकल्स में पहुँचते हैं कैल्शियम आयंस, ठीक, तो जो साइनेप्टिक जो एंड बल्ब होता है, साइनेप्टिक वेसिकल्स जो होती हैं वो किसे रिलीज़ करती हैं? एसिटाइल कोलिन को। एसिटाइल कोलिन क्या होता है? एक प्रकार का न्यूरोट्रांसमीटर है। ये किसके अंदर भरा होता है? साइनेप्टिक वेसिकल्स के अंदर, ठीक। जब ये एसिटाइल कोलिन जो है रिलीज़ होता है, ठीक, तो ये जाता है रिसेप्टर्स पे बाइंड करता है, ठीक, साइनेप्टिक क्लेफ्ट के रिसेप्टर्स पर बाइंड करता है, ठीक। जब एसिटाइल कोलिन साइनेप्टिक क्लेफ्ट के रिसेप्टर्स पर बाइंड कर देता है तो वहाँ पे जो उपस्थित जो सार्कोलेमा होती है, तो सार्कल सार्कोलेमा के ऊपर एक प्रकार के चैनल्स होते हैं। चैनल्स मतलब दरवाज़ा, ठीक। तो वो दरवाज़ा कौन सा होता है? लिगांड गेटेड चैनल। लिगांड मतलब केमिकल गेटेड चैनल, ठीक। तो जो एसिटाइल कोलिन है वो हमारे अंदर एक केमिकल रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करता है, ठीक। जब ये चैनल पे जा कर के बाइंड करते हैं तो सोडियम की एंट्री होती है। सोडियम की एंट्री होती है तो मसल्स में, मसल मेम्ब्रेन में डीपोलराइजेशन होता है, ठीक। डीपोलराइजेशन होने के बाद इसका एक्शन आगे प्रोड्यूस क्या होता है, ठीक। फिर ये, फिर इसका जो एक्शन है वो हमारे सार्कोलेमा पे जाता है, यानी सार्को सार्कोलेमा पे जा कर के फिर ये जो मसल मसल फाइबर में जो सार्कोप्लाज्म होता है उसमें जाता है। जब ये वहाँ पर जाता है तो जो कैल्शियम आयंस होते हैं वो अब फ्री हो जाते हैं, क्योंकि जितने भी गेट होते हैं वो खुले होते हैं, ठीक। फिर वो कैल्शियम आयन अंदर आते हैं, ठीक, वो ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, ठीक। जब ये ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन कॉम्प्लेक्स बनता है, ठीक, जब ये दोनों एक दूसरे से चिपकते हैं, ठीक, तो जो हमारे एक्टिन और मायोसिन होते हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं। जब हमारे एक्टिन और मायोसिन एक्टिवेट होते हैं तो वो एक क्रॉस ब्रिज बनाते हैं, ठीक, और जो है एटीपेज एंजाइम के द्वारा जो है एक्टिवेशन को और आगे बढ़ाते हैं। जब ये एक्टिवेशन आगे और बढ़ता है तो स्केलेटल मसल में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन हो जाता है।